नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, सर दर्द का एक नंबर का हम इलाज आपको बता रहे हैं। बस आपको ड्रिंक एक पीना है और पुराने से पुराने सिर दर्द से आपको निजात पाना है। चाहे कितना भी पुराना सिर दर्द हो आपका, दूर करेगा ये उपचार। इसके मुख्यतः दो कारण हैं, एक पित्त की अधिकता एवं दूसरा कब्ज। इसमें दीर्घकाल तक सतत दर्द रहता है अथवा महीने दो महीने या इससे अधिक समय पर सिर दर्द का सा दौरा पड़ता है। इसके निवारण के लिए 500 ग्राम बादाम दरदरा कूट लें, 100 ग्राम घी में धीमी आंच पर सेक लें इसको। 750 ग्राम मिश्री की गाढ़ी लच्छेदार चाशनी बनाकर उसमें यह बादाम तथा जावंत्री, जायफल, इलायची, तेजपत्र का चूर्ण सभी को तीन तीन ग्राम एवं पाँच ग्राम प्रवाल पिष्टी मिला करके अच्छी तरह घोट लें। थाली में जमा कर छोटे छोटे टुकड़े काटकर सुरक्षित रख लें। 10 से 20 ग्राम सुबह दूध अथवा पानी के साथ लें। पाचन शक्ति उत्तम हो तो शाम को पुनः आप ले सकते हैं। खट्टे, तीखे, तले हुए एवं पचने में भारी पदार्थों का सेवन बिल्कुल ना करें। बादाम अपने स्निग्ध एवं मृदु विरेचक गुणों से पित्त एवं संचित मल को बाहर निकालकर सिरदर्द को जड़ से मिटा देता है। साथ में मस्तिष्क, नेत्र एवं हृदय को बल प्रदान करता है। अमेरिकन बादाम जिसका तेल सत्व निकाला हुआ हो वह नहीं, मामरी बादाम अथवा देशी बादाम भी अपने हाथ से गिरी निकाल के इस्तेमाल करो तो लाभदायक है। अमेरिकन बादाम का तेल गर्मी दे करके निकालें। बौद्धिक काम करने वालों के लिए तथा शुक्र धातु की क्षीणता एवं स्नायुओं की दुर्बलता में भी यह बादाम अतीव लाभकारी है। स्वस्थ व्यक्तियों के लिए सर्दियों में सेवन करने योग्य यह एक उत्तम पुष्टिदायी पाक है, जिसका सेवन करके आप अपनी बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।